स्टूडेंट्स, आप जुड़ चुके हैं excellence by APS YouTube channel से। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ हिंदी का पूरा का पूरा जो ग्रामेटिकल पोर्शन है, जो क्वेश्चन आपके में टॉपिक से पूछे जाते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चन मैं आपको एक एक पार्ट बाई पार्ट वीडियो बनाता जाऊँगा, टॉपिक बाई टॉपिक, ठीक है। अभी जो पहले पार्ट है उसके बाद वो है भाषा तथा व्याकरण, उसको डिस्कस करने वाला हूँ। क्योंकि समय कम है तो मैं लेक्चर तो प्रोवाइड नहीं करा सकता, लेकिन आपके जो क्वेश्चंस बनते हैं इम्पोर्टेंट वो हम आपको ज़रूर डिस्कस करेंगे। और वो फिर ये जब हो जाएगा फिर उसके बाद नेक्स्ट में हम आपको ओ एम आर सीट बताएंगे कि कैसे भरते हैं और क्या-क्या हमें सावधानियाँ रखनी चाहिए ओ एम आर सीट भरते समय, और किस तरह से है ना हम अच्छे नंबर ला सकते हैं कम समय में। तो वो सारी चीज़ें प्रोसेस बताऊंगा हम हिंदी ग्रामर पूरी हो जाने के बाद। ये हिंदी ग्रामर English मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में कॉमन है, इसलिए इसको मैंने पहले लेने का डिसीजन, कराने का डिसीजन लिया है। इससे इससे पहले मैं जीके के कुछ इंपोर्टेंट करा चुका हूँ टॉपिक, और उसके बाद भी अभी कुछ रह गए हैं उसमें, वो भी मैं कराऊँगा, वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होंगी, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़, आपसे निवेदन है, और वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आइए बढ़ते हैं हम क्वेश्चंस की ओर, और आप भी अपना मतलब याद करते जाइए और इम्पोर्टेंट बताता जाऊंगा, वो लिखते भी जाइए, ठीक है। शब्द किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन है ना लास्ट ईयर के सॉल्व पेपर में आ चुका है। शब्द किसे कहते हैं, एक या एक से अधिक सार्थक वर्ण समूह को हम शब्द कहते हैं। अब ऐसे ही आपको आ जाता है वर्ण किसे कहते हैं, वर्णों के समूह को हम वर्ण कहते हैं, सॉरी जो भाषा की सबसे छोटी ध्वनि को हम वर्ण कहते हैं, ठीक है। ऐसे आ जाते हैं क्वेश्चन आपके। वाक्य किसे कहते हैं, शब्दों के बने सार्थक समूह को हम वाक्य कहते हैं। वर्ण सबसे छोटी इकाई है, उससे बड़ी है शब्द, उससे बड़ी है वाक्य, ठीक है। अब सेकंड बढ़ते हैं, इसका आंसर ये होगा, एक या एक से अधिक सार्थक वर्ण समूह को हम है ना शब्द कहते हैं। सेकंड, महाराष्ट्र में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है, ये भी कभी पूछ लिया जाता है, भाषाएं पूछी जाती हैं, है ना। भाषाएं आपके में है भी, उसमें भाषा व्याकरण करके दिया है आपके, जब मैंने पाठ्यक्रम कराया था उसमें देख लेना आप। महाराष्ट्र में किस भाषा का उपयोग किया जाता है, तो मराठी का, है ना, इसी को बोलते हैं ना महाराष्ट्र वाले मराठी भाषा। फिर थर्ड, हिंदी भारत के कितने राज्यों की राजकीय भाषा है? हिंदी जो भारत के दस राज्यों की राज्य भाषा है, स्टेट लैंग्वेज, ओके। तो दस राज्यों में है ना हिंदी बोली जाती है। आगे बढ़ते हैं अब।
फोर, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी को राज्य भाषा माना गया है? अनुच्छेद जो है ना 343 में हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया है। ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है इसको। फाइव, किसने कहा था कि शब्द की ज्योति न जली होती तो विश्व अंधकार में ही होता? महेशित दंडी ने ये बात है ना कही थी कि अगर शब्द की ज्योति नहीं जली होती तो विश्वास जो है ना, सॉरी, विश्व जो है ना अंधकार में ही होता। नेक्स्ट सिक्स, पाणिनि की रचना का नाम क्या है? ये क्वेश्चन आ चुका है आपका तीन से चार बार। पाणिनि की जो रचना है वो अष्टाध्यायी द्वारा की गई है। पाणिनि की रचना अष्टाध्यायी द्वारा, ये अच्छा क्वेश्चन है। पाणिनि ने जो रचना की वो अष्टाध्यायी की की और ये इम्पोर्टेंट भी और आ चुका है ये, है ना। आगे बढ़ते हैं अब। व्याकरण से किसके अस्तित्व की जानकारी मिलती है? व्याकरण से हमें लिपि की जानकारी मिलती है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है और इस बार भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि क्या होता है आपके पेपर में लास्ट ईयर के क्वेश्चंस आ जाते हैं, रिपीटेड हो जाते हैं, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। व्याकरण से किसके अस्तित्व की जानकारी मिलती है? लिपि की। हिंदी भाषा की लिपि है, हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, संस्कृत भाषा की लिपि भी देवनागरी है, ठीक है। इन दोनों को ध्यान रखना। आता है संस्कृत भाषा और हिंदी भाषा की पूछी जा चुकी है, लिपि कौन सी है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, लिख लो इसको। नाइन, हिंदी को मानक रूप प्रदान करने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया? ये जो प्रयास किया किशोरी प्रसाद वाजपेयी जी ने इस प्रयास को किया। हिंदी का मानक रूप प्रदान करने का सर्वप्रथम प्रयास किसने किया? किशोरी प्रसाद वाजपेयी जी ने, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ चुका है एक बार क्वेश्चन। जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं मैं आपको बताता जाऊंगा, ठीक है। टेन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी रचना हिंदी भाषा में की? सत्यार्थ प्रकाश, ये भी आपका पूछा जा चुका क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना की हिंदी भाषा में, ठीक है। ग्यारह, कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की एक बोली है? हिंद पश्चिमी हिंदी की, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप नोट करते हुए जाइए, है ना। ट्वेल्व, निम्न में से कौन बिहारी हिंदी की बोली है? ये है मगही। बिहारी हिंदी की बोली कौन सी है? मगही। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी याद कर लो। ये जो भी क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ ना, आप एक रफ बना लो सेपरेट, है ना, उस पर या फेयर बना लो, जो भी आपको बनाना हो, जिससे आप लास्ट टाइम में, क्योंकि सारी वीडियो लास्ट टाइम में देखना पॉसिबल नहीं है, तो आप पढ़ तो सकते हो, ये तो पॉसिबल है। तो एक बना लिखते जाइएगा और राइट आंसर लिखते जाइएगा, जिससे आप लास्ट टाइम में, है ना, रिवीजन कर सके अपने आप से।
इस वजह से लिखने को बोलता हूँ मैं, ठीक है। क्वेश्चन सारे लिख लीजिएगा और उन पे इंपॉर्टेंट स्टार बना के रखना, तो लास्ट में स्टार वाले रिवीजन करना और वैसे नॉर्मल में सारे करना, इससे हेल्प होगी आपको। थर्टीन, भाषा का आरंभ होता है। भाषा का आरंभ किससे होता है? ध्वनि से। भाषा का आरंभ ध्वनि से होता है, ये भी क्वेश्चन है ना आ चुका है एक बार। नेक्स्ट, भाषा के प्रमुख अवयव कौन कौन से होते हैं? वर्ण, शब्द, पद और वाक्य। भाषा के जो है ना प्रमुख अवयव होते हैं। आपके जो एक्सीलेंस और मॉडल स्कूल एंट्रेंस एग्जाम होता है, प्रवेश परीक्षा, उसमें पंद्रह नंबर की हिंदी आती है। हिंदी मीडियम हो चाहे English मीडियम, दोनों के लिए कॉमन है ये, ठीक है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, बढ़ते हैं नेक्स्ट फिफ्टीन, भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई क्या है? ये भी क्वेश्चन आ चुका है आपका, है ना। भारता भाषा की जो सार्थक लघुत्तम इकाई है वो ध्वनि है। ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ठीक है। इसको भी नोट कर लो आप, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। सिक्सटीन, आलोक के शिलालेख ब्राह्मी लिपि तथा किस भाषा में उत्कीर्ण है? प्राकृत भाषा में। किस भाषा में है? प्राकृत भाषा में उत्कीर्ण है। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी नोट कर लो, ठीक है। सेवनटीन, अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए क्या प्रयुक्त किया है? हिंदवी। ये क्वेश्चन आ चुका है आपके लास्ट ईयर सॉल्व पेपर में, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लो इसको, ठीक है। हिंदवी, अमीर खुसरो ने हिंदी के लिए क्या उपयुक्त किया है? हिंदवी, है ना, हिंदवी की रचना की है इन्होंने। नेक्स्ट एटीन, हिंदी की कितनी बोलियां हैं? आपसे पूछा जाता है हिंदी की कितनी बोलियां हैं? अठारह। हिंदी की कितनी बोलियां हैं? अठारह। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है। नाइनटीन, राजकीय कार्यों में प्रयुक्त होने वाली भाषा कहलाती है राज्य भाषा, ठीक है। और राष्ट्र, यहीं पे राज्य की जगह राष्ट्र आ जाए तो राष्ट्रीय भाषा। राष्ट्र के कार्यों में प्रयुक्त होने वाली भाषा को हम राष्ट्रभाषा कहते हैं और राज्य में प्रयुक्त होने वाली भाषा को हम राज्य भाषा कहते हैं, ठीक है। ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट, क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है। और ऐसे भी आपसे पूछ लिया जाता है मध्य प्रदेश की राजकीय भाषा क्या है, तो मध्य प्रदेश की राजकीय भाषा हिंदी है, इसको भी ध्यान रखना। हिंदी अपनी किस बोली का मानक रूप है? खड़ी बोली का। हिंदी अपनी किस बोली का मानक रूप है? तो ये खड़ी बोली का है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन, भारत में भाषाओं का साहित्यिक विकास क्रम माना जाता है। ये जो माना जाता है संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। भारत में भाषाओं का साहित्यिक विकास क्रम माना जाता है। ये ऑप्शन इसका सही आंसर है और इम्पोर्टेंट भी है। संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, ठीक है।
ट्वेंटी टू, निम्न में से कौन सी पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है? पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है ब्रजभाषा। पूर्व में कौन सी बोली नहीं बोली जाती? ब्रजभाषा, जबकि बघेली, अवधी और छत्तीसगढ़ी इसकी प्रमुख बोलियां हैं। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री, हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ चुका है आपके लास्ट ईयर के सॉल्व पेपरों में, ठीक है। लास्ट ईयर जब भी पेपर हुए थे ना, तब उनमें क्वेश्चन ये आ चुका है। मैंने लास्ट ईयर सॉल्व पेपर करा रखे हैं, वो प्ले लिस्ट में वीडियो जो है ना, प्ले लिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं, वहाँ पर सेपरेट हमने प्ले लिस्ट में बना रखा है इसका। फिर नेक्स्ट आपका फोर्टीन ट्वेंटी फोर है, sorry twenty four, Hindi sorry Bihari Hindi के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है? तो ये अवधी नहीं आती बिहारी हिंदी के अंतर्गत, जबकि मैथिली, मगही और भोजपुरी ये आती हैं। और इस तरह से स्टूडेंट्स ये पार्ट फर्स्ट हमारा हिंदी का कंप्लीट हो चुका है। पार्ट सेकंड हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो और तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और ऐसे ही हम सारे टॉपिक आपके है ना कराने वाले हैं, आप बिल्कुल भी टेंशन ना लेना। हम और जो भी स्टूडेंट रेगुलर क्लास ले रहे हैं वो अपने नाम भेज देना और उन्होंने जो एक्सीलेंस का फॉर्म भरा है उनके रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, जिससे हमें इस बार ऑनलाइन भी, वैसे तो मैं ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ लेकिन मुझे ऑनलाइन भी एमपी टॉप चाहिए इस बार, और ऑफलाइन तो बहुत कोशिश कर रहा हूँ, देखता हूँ निकलता है या नहीं, कोशिश बहुत कर रहा हूँ, ठीक है। आप भी कोशिश करिए, आप हमें ऑनलाइन भी चाहिए एक, मतलब जो top ten merit list में आ सके एमपी की, है ना, top ten merit list बनती है, वो आप देख सकते हैं, अन्य वीडियो में मैंने बता रखी है पहले ही। जय हिंद साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।